दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel beyourmoneymanager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं, यानी आपका Money Mitra रजनीशकांत। दोस्तों, क्या आपने VRS के लिए आवेदन किया है, यानी voluntary retirement scheme के तहत आवेदन किया है और आपको ढेर सारे पैसे मिलने वाले हैं उसके बदले, या फिर किसी कंपनी में काम करते हैं और आर्थिक सुस्ती की वजह से कंपनी कर्मचारियों की छटनी कर रही है और उसके बदले मुआवजे दे रही है, तो आपके लिए जानना जरूरी है कि VRS में मिले पैसे या फिर मुआवजे में मिले पैसों का इस्तेमाल कैसे करें ताकि आपकी जिंदगी सुकून से गुजरे। क्योंकि दोस्तों, ऐसा एक स्टडी में पाया गया है कि VRS में मिले पैसे या फिर मुआवजे में मिले पैसे जिन लोगों को मिलते हैं उनमें से 70% लोगों के पैसे कुछ ही साल में खत्म हो जाते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि जब पैसे खत्म हो जाते हैं तो फिर मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि रियल वर्ल्ड में हम हर अपनी भौतिक जरूरतें पैसों से ही पूरा करते हैं। ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि अभी हाल ही में सरकारी कंपनी BSNL और MTNL के करीब करीब तिरानवे हजार लोगों ने VRS के लिए आवेदन किया है, यानी उन तिरानवे हजार लोग ढेर सारे पैसे लेकर के समय से पहले रिटायर होना चाहते हैं। वहीं आर्थिक सुस्ती की वजह से कुछ कंपनियों की हालत खराब है और वो कर्मचारियों की छटनी कर रही है, इसके बदले कर्मचारियों को मुआवजा दिया जा रहा है। तो अगर आप भी ऐसे लोगों में शामिल हैं तो आपके लिए ये एपिसोड देखना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले मैं आपसे बात कर लेता हूं कि VRS या मुआवजे में जो पैसे मिले उन पैसों को कहीं पर इस्तेमाल करने से पहले कुछ बातों पर गौर कर लिया कर लीजिए, जैसे कि आपको कितने पैसे मिलने वाले हैं। दूसरा, उन पैसों की Tax देनदारी कितनी बनती है, इसके लिए आप किसी Tax एक्सपर्ट से सलाह लें। और Tax चुकाने के बाद आपके पास कितने पैसे बचेंगे इसका भी आप पता कर ले पहले ही। VRS लेने, तीसरी बात है कि VRS लेने या फिर नौकरी से निकाले जाने के बाद दूसरी नौकरी करनी है या फिर VRS या मुआवजे के पैसे से ही आगे की जिंदगी चलानी है, इस बात का भी आप फैसला कर लें कहीं पर पैसे इस्तेमाल करने से पहले। चौथा बात, चौथी बात जो है गौर करने लायक वह है कि आपकी लायबिलिटीज यानी जिम्मेदारियां क्या-क्या हैं, जैसे क्या किसी Loan की किस्त चुकानी है, क्या बच्चों को हायर एजुकेशन दिलानी है, या फिर बच्चों का शादी विवाह करना है, या फिर परिवार के किसी सदस्य के इलाज के लिए बड़ी रकम खर्च करनी है। इन सब बातों के बारे में आप कहीं पर भी पैसे लगाने से पहले सोच लें। पांचवी जो बात गौर करने लायक है वह है कि फाइनेंशियल गोल यानी वित्तीय लक्ष्य तय कर ले। ये सब कहीं पर भी पैसे इस्तेमाल करने से पहले तय कर ले तो आने वाली जो आपकी जिंदगी रहेगी वो खुशहाल रहेगी।
अब मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूं कि VRS या मुआवजे की रकम का सही इस्तेमाल कैसे करना है। तो इसके लिए आप कई काम अलग-अलग तरीके से करें। तो जो पहला काम है वो है वित्तीय लक्ष्य यानी फाइनेंशियल गोल और रिस्क के हिसाब से पैसों का बंटवारा यानी एसेट एलोकेशन करें। वित्तीय लक्ष्य के बारे में आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जानकारी दी गई है, उस वीडियो पर क्लिक करके आप वित्तीय लक्ष्य के बारे में पता कर सकते हैं। दूसरा जो काम आपको करना है वह है आपातकालीन कोष या इमरजेंसी फंड बनाना। तो रकम का एक हिस्सा आपातकालीन कोष में रखें जो कम से कम 12 महीनों के खर्च के बराबर हो। इन पैसों का इस्तेमाल ईएमआई चुकाने में, बीमा प्रीमियम में और बच्चों की स्कूल फीस सहित कई दूसरे काम में आप कर सकते हैं, क्योंकि मंदी के समय में यह बताना बहुत मुश्किल होता है कि नई नौकरी मिलने में कितना समय लग जाएगा। तो उस समय तक आपको आपातकालीन फंड में कुछ पैसे रख देना चाहिए जो कि 12 महीने के खर्च के बराबर हो। तो आपातकालीन फंड क्या होता है, कितना होना चाहिए, कैसे बनाया जाना चाहिए, इन सब की जानकारी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, इससे जरूर इससे जुड़ी हुई वीडियो के जरिए। और आपातकालीन कोष के तहत ही जिन युवाओं की कई साल की नौकरी बची है वो इस रकम का इस्तेमाल नए कौशल सीखने में कर सकते हैं, ताकि नई नौकरी, नए कौशल वाली नौकरी करें जिससे कि उनका घर परिवार चल सके। कुछ हिस्सा महंगे कर्ज को चुकाने में भी खर्च किया जा सकता है, जैसे होम Loan हो गया या फिर किसी और तरह का Loan हो गया जिसमें ज्यादा रकम चुकानी है, तो उसमें कुछ पैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं उन Loan को चुकाने में। तीसरा जो काम आपको करना है पैसे इस्तेमाल करने के संदर्भ में वह है कि कुछ पैसे Share, अच्छे Share और अच्छी Mutual Fund स्कीम में लगाएं। बचे पैसों में से कुछ पैसे लंबी अवधि की योजनाओं को पूरा करने के लिए equity mutual fund, monthly investment plan यानी MIP, debt fund, arbitrage fund में भी लगा सकते हैं। इसमें एकमुश्त निवेश के बजाय सिस्टमैटिक Investment प्लान का सहारा लें। Share बाजार में कैसे निवेश करना है, Mutual Fund में कैसे निवेश करना है, तो इसकी जानकारी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूसरी वीडियो के जरिए दी गई है। एसआईपी क्या होता है इसकी भी जानकारी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी वीडियो के जरिए। Mutual Fund से रेगुलर इनकम चाहने वालों को सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान सुविधा का लाभ उठाना चाहिए। सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान में ये होता है कि जब कहीं पर भी आप एक मुश्त पैसे लगाते हैं या फिर एसआईपी के जरिए पैसे लगाते हैं तो हर महीने या फिर एक नियमित अंतराल में आपको कितना पैसा चाहिए वो मैंडेट आपको देना पड़ता है। कितना पैसा चाहिए, किस अकाउंट में पैसे ट्रांसफर होने चाहिए, उन सब की जानकारी आपको देनी पड़ती है सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान के तहत, ताकि अगर आप मंथली चाहते हैं तो हर महीने की एक डेट फिक्स कर सकते हैं तो आपका मंथली खर्चा वहां से निकल सकता है, या फिर छह महीने पर, तीन महीने पर, छह साल भर पर, तो इस तरह का सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान में इसकी सुविधा दी जाती है। तो जब, जब जितने नियमित अंतराल पर आप इसकी डिमांड करेंगे आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर होते जाएंगे उस तारीख को। तो ये होता है सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान्स। जो लोग सेवानिवृत्ति के करीब हैं और दोबारा पूर्णकालिक काम पर नहीं लौटना चाहते हैं, उन्हें VRS या मुआवजे की रकम का कुछ हिस्सा अच्छे शेयरों में लगाना चाहिए। ये तीसरी बात हो गई जो कि आपको तीसरा काम करना है। सही स्कीम में लंबी अवधि के लिए पैसे लगाएं। खुद से सही स्कीम चुनने में मुश्किल हो रही है तो भरोसेमंद वित्तीय सलाहकार की मदद लें। क्योंकि ये मार्केट ओरिएंटेड स्कीम होते हैं, Mutual Fund स्कीम हो गई या फिर Share हो गए, तो मार्केट ओरिएंटेड और इसमें इसमें गारंटी, रिटर्न की गारंटी नहीं होती है। लेकिन लंबी अवधि में ऐसा माना जाता है कि अगर आप अच्छे Share या अच्छे Mutual Fund स्कीम में लगाते हैं तो 12 से 13 परसेंट का रिटर्न मिलता है, ऐसा जानकारों का कहना है। इसीलिए अगर आप सही Share नहीं चुन पाते हैं, सही Mutual Fund स्कीम नहीं चुन पाते हैं, तो किसी वित्तीय सलाहकार की आप जरूर मदद लें। इसमें रकम तेजी से बढ़ने की उम्मीद रहती है, जिससे महंगाई से निपटने में मदद मिलेगी। यह हो गया तीसरा काम। अब हम चौथा काम है कि बाकी पैसे अलग अलग डेट योजनाओं में लगाएं। मासिक खर्चों के लिए अलग अलग डेट योजना में पैसे लगाएं ताकि नियमित आय मिलती रहे। डेट योजना का एक हिस्सा सेवानिवृत्ति में नियमित आय के लिए एन्युटी यानी पेंशन प्लान खरीदने में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आपको इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम में कितने पैसे लगाने हैं और डेट योजना में कितने पैसे लगाने हैं, इसका एक फॉर्मूला लोग, लोगों ने दिया हुआ है जो जानकार है, हंड्रेड माइनस उम्र। यानी सपोज कीजिए कि आपकी उम्र है पचास साल और आपको ढेर सारा पैसा मिला है VRS में या फिर मुआवजा में, तो सौ माइनस पचास कर दीजिए यानी पचास, फिफ्टी परसेंट। तो फिफ्टी परसेंट पैसे आप मार्केट ओरिएंटेड स्कीम में लगाए, जैसे Share बाजार, Share में लगाए या Mutual Fund में लगाए, और जो बाकी के भी पचास परसेंट बच गए उनको आप अलग अलग डेट योजना, डेट योजना मतलब F D, small small savings scheme, ये सब डेट योजना कहलाते, तो वहां पर लगा सकते हैं। कुछ पैसे वरिष्ठ नागरिक, देखिए डेट योजना की मैं चर्चा यहाँ पर कर रहा हूं, जैसे हो गया वरिष्ठ नागरिक बचत योजना यानी एस सी एस एस, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना, ये एल आई सी के जरिए आप इसमें निवेश कर सकते हैं। Post office monthly income scheme जिसको पी ओ एम I S कहते हैं, Bharat सरकार सात दशमलव सात पांच प्रतिशत बचत कर योग बॉन्ड दो हजार अठारह, bank F D, post office term deposit, राष्ट्रीय बचत पत्र N S C, tax free bond में आप पैसे लगा सकते हैं। तो वरिष्ठ नागरिक हो गया, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना हो गई, पी एम वाई वाई हो गई या फिर पी ओ एम आई हो गई, पोस्ट ऑफिस टर्म डिपॉजिट, राष्ट्रीय बचत पत्र जो हो गया, इन सब के बारे में इसी वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन है उसमें इन सब स्कीम के बारे में वीडियो के जरिए जानकारी दी गई है, तो आप वहां से डिटेल्स ले सकते हैं या फिर कोई सवाल हो तो जरूर पूछ सकते हैं। निवेश से प्राप्त आय के अलावा अंशकालिक काम कर कुछ पैसे कमा सकते हैं।
कुछ लोग VRS या मुआवजे अब है कि आपको कहाँ पैसे नहीं लगाने हैं। अगर मुआवजे में मिले या VRS में मिले तो कहाँ पैसे नहीं लगाने हैं जिससे आप सुरक्षित रहे। तो कुछ लोग VRS या मुआवजे के पैसे से बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या फिर किसी Property में निवेश करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा ऐसा करना खतरनाक हो सकता है। क्यों? Loan लेकर ये दोनों काम करना और भी रिस्की हो सकता है, क्योंकि इससे भविष्य की आमदनी पर असर पड़ेगा। बिजनेस करने में काफी पैसों की जरूरत होती है और इसे चलाने की गारंटी भी नहीं होती है। Property मार्केट काफी अनिश्चितता से गुजर रहा है, इससे Property से इस समय अच्छे रिटर्न की उम्मीद करना सही नहीं है। तो दोस्तों आज इतना ही, लेकिन कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर के जरूर पूछें और अगर, अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।